Hello friends, welcome to Indian Study. Indian Study पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में यूपीएसआई के लिए मूल विधि, जो कि आप सभी लोग जानते हैं बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, यहाँ से छः से आठ क्वेश्चंस आपको देखने को मिलने वाले हैं। और पॉलिटी तो इतना इंपॉर्टेंट है क्योंकि लगभग 20 क्वेश्चंस आपके पॉलिटी से आएंगे और बिल्कुल टॉपिक वाइज कंप्लीट करवा रहा हूं मैं, जिसमें मैंने राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, फिर उसके बाद संसद, फिर आया मैं राज्यपाल पे, और आज मुख्यमंत्री की वीडियो प्रोवाइड करवाई। लेकिन आप लोग इंटरेस्ट नहीं ले रहे, बहुत ज़्यादा पछतावा होने वाला है आपको, क्योंकि फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड करवा रहा हूं ना, इसलिए वैल्यू नहीं समझ रहे हैं। कोई बात नहीं, जो वैल्यू समझ रहा होगा उसको समझ में आ रही होगी कि हर वीडियो में कितना ज़्यादा एफर्ट लगा रहा हूँ मैं। इस वीडियो की PDF Description में Telegram_Channel का लिंक दिया हुआ है, वहां से आप प्राप्त कर सकते हैं। टाइम को ना वेस्ट करते हुए पहले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। पहला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो है वो सत्य है? संज्ञेय अपराध में ऐसा अपराध, ऐसा अपराध संज्ञेय अपराध से ऐसा अपराध आशय है जिसमें पुलिस अधिकारी बिना वारंट के किसी को गिरफ्तार कर सकता है। बिल्कुल कर सकता है, कोई वारंट की जरूरत नहीं होती है अगर किसी के ऊपर संज्ञेय है। उच्च न्यायालय से अभिप्रेत या आशय है किसी राज्य के संबंध में उस राज्य का उच्च न्यायालय, बिल्कुल ठीक है ये भी। तो उपयुक्त तो दोनों जो हैं वो बिल्कुल ठीक है। तीसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा सर, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, कितने वर्ष के बालक अथवा बालिका को साक्षी होने की दशा में विवेचना के दौरान उनका कथन उनके निवास स्थान पर होना चाहिए? जल्दी बताइए। तो आपका सही आंसर हो जाएगा पंद्रह वर्ष। जी हाँ दोस्तों, पंद्रह वर्ष के बालक तथा बालिकाओं को साक्षी होने की दशा में विवेचना के दौरान उनका कथन उनके निवास स्थान पर होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका कि आन है, आ कोई भी हो सकता, राम भी हो सकता, श्याम भी हो सकता, जयेश भी हो सकता, महेश भी हो सकता। चलो महेश लेके चल रहे हैं। महेश ने बिना लाइसेंस के प्राप्त किए एक बारह बोर बंदूक की नाल को काटकर छोटा कर दिया, ठीक है, बिना लाइसेंस किए, और ध्यान रखना, जिससे आसानी से छिपाकर ले जा सके। महेश ने आर्म्स एक्ट की किस धारा में वर्णित प्रावधानों का उल्लंघन किया? किस धारा का? तो सही आंसर हो जाएगा धारा छः का। धारा छः के अंतर्गत यही सारा विवरण दिया हुआ है जो कि क्वेश्चंस में बताया हुआ है। अपराधी द्वारा कारित अपराध प्रसंगीय है अथवा अप्रसंगीय है, जमानती है अथवा गैर जमानती है, इसका निर्धारण निम्नलिखित में से कौन करेगा या कौन सा अधिनियम करता है? तो आपका जो सही आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा दंड प्रक्रिया संहिता। जी हाँ दोस्तों, अपराधी द्वारा कारित कोई भी अपराध कैसा अपराध है, इसका जो निर्णय है ये प्रथम अनुसूची के प्रावधान में दिया है, वो भी दंड प्रक्रिया संहिता की। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका कि निम्नलिखित में से कौन सा अपराध ना तो मानव शरीर के विरुद्ध और ना ही संपत्ति के विरुद्ध है? जल्दी बताओ कौन सा अपराध जो है ना तो मानव शरीर के विरुद्ध है और ना संपत्ति के विरुद्ध है। राजद्रोह का अपराध आप सभी लोग जानते हैं। राजद्रोह एक ऐसा अपराध है जो तो मानव शरीर के विरुद्ध है और ना ही संपत्ति के विरुद्ध है। यह अपराध देश के विरुद्ध होता है। किसके विरुद्ध? देश के विरुद्ध होता है। और आजकल एंटी नेशनल शब्द जो है वो आप बहुत ज़्यादा देखने को सुनने को मिल रहा होगा। भारतीय दंड संहिता की धारा 124 ए किसके लिए सजा निर्धारित करती है? जल्दी बताओ किसके लिए सजा निर्धारित करती है। अगर आपने भारतीय दंड संहिता पूरा टॉपिक पढ़ा है तो ये वीडियो आपके लिए है। बस मैं प्रैक्टिस करवा रहा हूं और प्रैक्टिस ऐसी करवा रहा हूं कि कोई भी क्वेश्चन नहीं छोड़ूंगा, इस बात को ध्यान रखना। तो 124 ए के अंतर्गत क्या आता है? तो ये राजद्रोह का आता है, जो कि अभी हाल ही मैंने आपको बता दिया। राजद्रोह क्या है? देश से अपराध या देश के विरुद्ध अपराध, तो वो राजद्रोह की श्रेणी में आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, केवल जुर्माने से दंडनीय अपराध है अंतर्गत, केवल जुर्माने से, यानी कि कोई आपने अपराध करा और उसकी जो सजा है केवल केवल जुर्माना है, तो उसको किस धारा में वर्णित किया गया है? धारा 137 में वर्णित किया गया है। भारतीय दंड संहिता की धारा 137 केवल जुर्माने से संबंधित है। क्यों? क्योंकि इसमें जुर्माने के तौर पर पाँच सौ रुपये से अधिक नहीं लिया जाएगा। समझ रहे? जैसे आपने कहीं देखा होगा आ, स्टेशन पे लिखा जाता है कि अगर आपने यहाँ पर थूका तो पाँच सौ रुपये आपका जुर्माना लगेगा, इस तरीके से, समझ रहे? विधि विरुद्ध जमाव में व्यक्तियों की न्यूनतम संख्या होती है कितनी? तो कितनी न्यूनतम संख्या होती है? पांच। जी हाँ दोस्तों, विधि विरुद्ध जमाव में पांच व्यक्तियों की न्यूनतम संख्या होती है। भारतीय दंड संहिता की धारा 141 में विधि विरुद्ध जमाव को परिभाषित किया गया है। धारा 141 के अनुसार पांच या अधिक व्यक्तियों का जमाव विधि विरुद्ध जमाव कहा जाता है। समझ रहे? कम से कम पांच व्यक्ति होने चाहिए, उससे अधिक तो विधि विरुद्ध कहलाएगा यदि उन व्यक्तियों का जिनसे वह जमाव घटित हुआ है। समझ रहे? ये सारी चीजें ध्यान रखना। और दोस्तों आप सभी लोग जानते होंगे कि हर वीडियो में कितना ज़्यादा एफर्ट लगा रहा हूँ, हर क्वेश्चंस को समझाता हुआ चल रहा हूँ। ऐसा नहीं है कि लपेटता हुआ चल रहा हूँ कि बस क्वेश्चंस आया आंसर बता दे बता दिया आगे बढ़ गया। हर चीज़ को बिल्कुल अच्छे से बता रहा हूँ कि अगर कोई moolbidhi पहली बार पढ़ रहा होगा तो उसको समझ में आ सके। आपसे क्या मांगता हूँ, केवल 500 लाइक। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक जरूर कर दीजिएगा, बस इतनी सी विनती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मिथ्या साक्ष्य देने के लिए भारतीय दंड संहिता की किस धारा में दंड की अव्यवस्था है? जल्दी बताओ। मिथ्या साक्ष्य देने के लिए भारतीय दंड संहिता की किस धारा में दंड की व्यवस्था है? तो आपका सही आंसर क्या हो जाएगा? धारा एक सौ तिरानवे। चौथा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन से स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं दोस्तों, अगर आप उत्तर प्रदेश में किसी भी आगामी एग्जाम की तैयारी करना चाहते हैं तो अनअकैडमी आप लोगों के लिए लगभग सभी को चला रहा है जो उत्तर प्रदेश के आ, आ, आने वाले एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होंगे। चाहे UP triple S C P E T ले लीजिए, यूपीएसआई का बैच ले लीजिए, UPPSC R O A R O batch ले लीजिए या यूपीएस यूपीपीएससी प्रीलिम्स का बैच ले लीजिए। इन सभी बैचों में आपको अनअकैडमी के top educator educator plus platform पे आपको पढ़ाने के लिए मिलेंगे, जैसा कि आपके सामने दिख रहा होगा।
इस कोर्स को अगर आप परचेस करते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, रेफरल कोड की जगह अपने चैनल का नाम Indian Study अप्लाई कीजिएगा तो इंस्टेंट दस परसेंट का डिस्काउंट भी प्राप्त हो जाएगा। चलिए देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका कि आईपीसी की किस धारा में लोक उपद्रव की को परिभाषित किया गया है? जल्दी बताओ, लोक उपद्रव उपद्रव को परिभाषित किया गया है किस धारा में? तो सही आंसर हो जाएगा धारा दो सौ अड़सठ में। जी हाँ दोस्तों, धारा दो धारा दो सौ अड़सठ में किसको लोक उपद्रव को परिभाषित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन से आपका कि आपराधिक मानव वध जो कि हत्या नहीं है की श्रेणी में आने वाले कृत्यों का या कार्यों का वर्णन भारतीय दंड संहिता की किस धारा में किया गया है? तो किस धारा में किया गया है? धारा दो सौ निन्यानवे में। जी हाँ दोस्तों, धारा दो सौ निन्यानवे में आपराधिक मानव वध जो हत्या नहीं है इसका वर्णन दो सौ निन्यानवे में किया गया है, जबकि धारा तीन सौ जो है वो हत्या से संबंधित है और जो तीन सौ दो है वो हत्या के लिए दंड से संबंधित है। तीन सौ हत्या से और तीन सौ दो हत्या के लिए दंड से संबंधित, ठीक है, तो ध्यान रखना दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन, हत्या और मानव वध में अंतर संबंधित बात है, यानी कि किस वाद ने यह बताया कि हत्या और मानव वध में दोनों में अंतर होता है? किस वाद ने बताया? तो ये रेग बनाम गोविंदा वाद ने बताया। तीसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा सर। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चल रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, बिरसा सिंह बनाम पंजाब राज का बात संबंधित है किससे? जल्दी बताओ, बिरसा सिंह बनाम पंजाब राज का बात संबंधित है किससे? तो ये आपका हत्या से संबंधित है सर। किससे? हत्या से। दूसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। भारतीय दंड संहिता की किस धारा में दहेज मृत्यु का उपबंध है? जल्दी बताओ। भारतीय, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, अभी हाल ही में ऐसी घटना अपने भारत में देखने को मिली, इसलिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। भारतीय दंड संहिता की किस धारा में दहेज मृत्यु का उपबंध है? तो सही आंसर हो जाएगा धारा तीन सौ चार बी में। जी हाँ दोस्तों, तीन सौ चार बी में दहेज मृत्यु का उपबंध है। पहला ही ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय दंड संहिता में निम्नलिखित में निम्नलिखित धारा में से आपराधिक मानव वध करने के प्रयत्न का धारा कौन सी है? मानव वध के लिए प्रयत्न कर रहे हैं तो उसके लिए कौन सी धारा है? धारा तीन सौ आठ है सर। कौन सी है? धारा तीन सौ आठ। तीन सौ पाँच शिशु या उन्मत्त व्यक्ति की आत्महत्या, तीन सौ पाँच शिशु से संबंधित। तीन सौ छह आत्महत्या के लिए दुष्प्रेरण करना। तीन सौ सात हत्या करने के प्रयत्न से है, तीन सौ सात हत्या करने के प्रयत्न प्रयत्न से है और तीन सौ आठ आपराधिक मानव वध करने के प्रयत्न से है। ठीक है, ध्यान रखना, सभी बता दी। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा एक अपराध नहीं है? तो इस क्वेश्चन का आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे, क्योंकि ये जो चारों ही ऑप्शंस हैं, इन चारों ही ऑप्शंस को मैं बता चुका हूं। अब निम्नलिखित में से कौन सा एक अपराध नहीं है? आत्महत्या, आत्महत्या का प्रयास, हत्या या हत्या का प्रयास। तो इस क्वेश्चन का आंसर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे, बीच में ही पूछ लिया आज, कोई दिक्कत नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि अपराध के गठन के लिए निम्नलिखित में से किन तत्वों का होना अनिवार्य है?
तो सही आंसर हो जाएगा अपराध के गठन के लिए कोई कार्य या लोप का किया जाना बिल्कुल ठीक है, जब तो अपराध कर पाएंगे। आपराधिक कार्य करने का आशय यानी कि उद्देश्य होना चाहिए कि क्यों अपराध कर रहे हैं आप। वह कार्य विधि द्वारा वर्जित और दंडनीय हो, यानी कि आपको पता होना चाहिए कि ये कार्य जो हम कर रहे हैं वो विधि द्वारा वर्जित और दंडनीय भी है। तो ये सभी जो हैं आवश्यक हैं। चौथा ऑप्शन करेक्ट। भारतीय दंड संहिता में अपराधों का वर्गीकरण किस आधार पर किया गया है? जल्दी बताओ किस आधार पर किया गया है? तो ये सांख्यिकीय आधार पर किया गया है। दूसरा ऑप्शन यहाँ पर आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा सर। नेक्स्ट क्वेश्चन, अपराध की संख्या के आधार पर सरकार ने अपराधों का वर्गीकरण निम्नलिखित में से किस आधार पर किया? अपराध की संख्या के आधार पर, व्यक्ति के आधार पर किया है, संपत्ति के, राज्य के, सभी के आधार पर किया है। तो यहाँ पर चौथा ऑप्शन सर बिल्कुल क्या होगा, करेक्ट होगा। और लास्ट क्वेश्चन आपके सामने के निम्नलिखित में से कौन सफेद पोश अपराधों में शामिल है? गबन करना, रिश्वत लेना, जमाखोरी करना या उपरोक्त सभी। तो देखो गबन करना, रिश्वत लेना और जमाखोरी करना, ये सभी जो है वो सफ़ेद पोश अपराधों में शामिल हैं। तो यहाँ पर चौथा ऑप्शन आपका बिल्कुल क्या होगा, करेक्ट हो जाएगा। तो दोस्तों ये थे आपके moolbidhi के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस जो कि मैंने आज की इस वीडियो में आपको कवर करवाए। आपको लग रहा है कि वीडियो आपके लिए यूज़फुल है, इंपॉर्टेंट है, अगर आपको वीडियो देखने में बहुत ज़्यादा मज़ा आया है या कुछ सीखने को मिला है तो विनती वही है, 500 लाइक का टारगेट है, कंप्लीट कीजिएगा। तो दोस्तों फिलहाल की वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं रोजाना इसी तरह की वीडियोस आप लोगों के लिए लाता रहता हूँ। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।